हलो फ्रेंच वेल्कम् टूव चैनल करणड़ अप्डेट इड आज दिवशी शवस्ती आज बढ़ी टूमेट सीरीज में आपको इंपोर्टन वॉटरफॉल सॉ इंडिया पताने वाला हूं जो कि बहुत इंपोर्टन टॉपिक आपके कमिंग एक्जाम्स में ओके लेट्स स् स्टेट में लॉक्रिट है यहा ढ़र नोहक Efshy City इसलिए 플然后 मतल før भी अब करते है यहां पियू होती तो जो सबसे इसे डूल जो है एस सब्सक्राइब के सकते कालक्राइब काहाँ पर वाटर्पले में तो जो waterfall का state important है वो में बताऊँगा, जिसमें river state दोनों important है वो में हाँ पर add करता जाऊँगा, remember, ठीक है, next अगर बात का है bishop waterfall, यह important इसलिए आप देख रहे होगे, multiple streams में flow कर रहा है, तो कभी जाएं तो ज़रूर visit करें, multiple streams में है, यह भी meghalay में located है, okay, next waterfall की बात को है elephant waterfall, इस waterfall का विजिट कर सकते हैं, next है दुद्चागर waterfall, जो लोग गोवा गए होंगे, मंडोवी river के बारे में सुना होगा, चिन्ने express movie देखे होगी, यहां एक railway track बना हुआ है, वहाँ पर waterfall flow करता है, बहुत beautiful waterfall है, मंडोवी river में, गोवा में, remember, next waterfall की बात कर रहे है, that is, तो यादे क waterfall, जो मद्द प्रदेश थे हैं, remember, नर्मदा river पर है waterfall, यादे के सेंटर इंडिया का बहुत important waterfall है, जबलपूर मद्द प्रदेश में located है, that is, दुआदार waterfall, okay, next है राजरप्पा waterfall, important इसलिए है, remember, क्योंकि यह जो है, दो river के conference के बाद यह waterfall बन रहा है, जो की जारखन में है, remember, जारखन में रामगर जगे वहाँ पर बन रहा है, किस river पर दामुदा river और याद अखिये का जो वहाँ की भहरावी river है, remember, इनके conference के बाद यह waterfall डवलप होता है, तो यह important है, जारखन में रामगर में लोग रहे है, okay, राजरप्पा waterfall, next बात है हुन्डू waterfall, again, very important, एक बाद रिजर्व भी सुना होगा, या देखिएगा, उसी नाशल पार्क के अंदर आप जाएंगे, तो आप को वाटरफॉल देखने को मिलेगा, बड़ा important, बड़ा beautiful waterfall है, तो कभी भी आप अगर उडिशा विजिट करें, तो सिम्ली पाल विजिट करिएगा, वहीं पर यह waterfall लोक्रिड है, तो नाशल पागो बायो स्वेर में लोक्रिड है, इसलिए important हो जाते है, नेक्स है, जोग waterfall, इसको गेसर अपर वाटरफॉल भी कहते हैं, यह important इसलिए क्योंकि यह सबसे largest waterfall है, remember, highest में अभी होता है, largest waterfall है, करनाटका में लोक्रिड है, याद रखेगा, शराव इकल waterfall, याद कि यह important क्यों है, होग नेकल waterfall की बात के हैं, तो कावेरी रिवर पर waterfall है, और तमिल नाइडूग पे लोक्रिड है, remember, यह भी कोशन में एक्जाम से बहुत स्टेट पीस्टेस में देखा हुआ है, तो आपको help करेगा यह waterfall, नेक्स है, कपिल धारा waterfall मद्ध पदे waterfall है, यह मद्ध पदेश का सबसे हाइस waterfall भी होता है, याद दखेगा, यह भी बीहर ने रिवर पर है, remember, next waterfall के बात के क्योडी waterfall, यह भी रिवा में है, remember, मद्ध पदेश में located है, और किस रिवर पर महाना रिवर पर है, याद दखेगा, रिवर तो इस इंपोर्टन नहीं हो waterfall located है, और लास waterfall जो आपको बता हूँगा, यह waterfall कावेरी रिवर पर करनाटका में located है, remember, so आपको याद रखना है, के से करनाटका है, के से कावेरी है, बड़ा इंपोर्टन waterfall है, तो कभी आप जाएं तो इस waterfall को जरूर विजट करें, okay, तो मैंने जिस्टर पॉमिस किया था, आपके topics में comments पढ़ता हूँ, उसके according ही में lecture लेके आता हूँ, next comment क्या आने वाला है, कौन सा comment select होगा, और उसके according ही next lecture decide होगा, remember, तो comment करते रहे हैं, कि आपको कौन सा lecture सी है, अगला two minute series में, जो जल्दी हम यहाँ पर बता सके, remember, और हमाई hand and notes लॉंच होगे हैं, जहाँ प without query आप हम से पूछ सकते हैं, और नोच के बारे में आप WhatsApp contact कर सकते हैं, exam के लिए मेरी guarantee अगर आप उस booklet को follow करेंगे, कल से तो मैं two minute series में आपको booklet भी दिखाता जाऊंगा, जब मैं यहाँ पर आया करूंगा, को doubt query है, ज़रूर बताए, next topic ज़रूर comment करें, और वीडियो को like, share, subscribe करना ना भूले, thank you.